अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. आपके सामने है प्यारा सा प्लांट China palm, पर ये टू लॉन्ग है। इसकी स्टेम्स अपने से नहीं सपोर्ट ले रही हैं। मैंने दीवार के सहारे इसको सपोर्ट दिया है। अगर चाहती तो मैं ये तीनों लीव्स कट कर देती यहाँ से, और ये जो न्यू लीव्स आ रही है एक लीव्स, इससे ये प्लांटर ग्रोथ लेने लगता, पर अभी फ़िलहाल रहने देते हैं, बाद में कट कर देंगे repotting के बाद जब लीफ नहीं चलेगी। यहाँ पर प्लांटर को रेडी करने की तैयारी हो रही है। सैंड है, ये गार्डन सॉइल है जो मैंने किसी प्लॉट से मंगाई है। यहाँ कोयला है और है सैंड, रिवर सैंड, बालू, मोरंग, जो कुछ भी हो आपके पास। यहाँ पर है गोट मैन्योर और है थोड़ी सी राइस हस्क। तो ये सब चीज़ों से हम soil media तैयार करेंगे। राइस हस्क न्यूट्रिएंट्स भी देती है और पोरस भी रखती है सॉइल को, सैंड भी वेल ड्रेन बनाती है सॉइल, और ये सब चीज़ें न्यूट्रिएंट्स एनपीके पूरा गोट मैन्योर में मौजूद है। NPK nitrogen, potassium, phosphorus. Planter है बारह इंच का, ड्रेनेज होल इस पर नहीं था, मैंने नाइफ की हेल्प से खुरच कर होल को बड़ा किया है। उस पर रखे हैं कंकड़ के टुकड़े, कोयले के टुकड़े, ड्रेनेज होल ताकि बंद ना हो, और उस पर डाले हैं सूखे पत्ते। अब डालते हैं अपनी तैयार की हुई मिट्टी। नर्सरी से ये क्यों इस बोरी में बंधा हुआ है प्लास्टिक की नहीं पता, लेकिन ये प्लांट ऐसे ही आया है। मैंने इसको कट करके हटा दिया है। बहुत सूखी हुई मिट्टी है लेकिन रूट्स अच्छे से हैं इसमें। इसी को हम रखते हैं अपने प्लांटर में, शिफ्ट करते हैं। इसकी मिट्टी सैंडी ही लग रही है तो हम रूट बॉल को डिस्टर्ब बिल्कुल नहीं करेंगे, ऐसे ही रख देंगे। बस प्लांटर में इतना हो गड्ढा पहले से बना लेंगे जिसमें ये इसका रूट बॉल आ सके। प्लांटर में मैंने थोड़ी मिट्टी भरी है, उसके ऊपर रख देंगे रूट बॉल को और साइड साइड से डाल देंगे तैयार की हुई मिट्टी। बाद में उसको टैप करके बिल्कुल दबा देंगे ताकि इधर उधर रूट बॉल ना हिले, और कर देंगे वाटरिंग, फुल भर देंगे पानी को ताकि वो मिट्टी सोखते हुए ड्रेनेज होल से निकल जाए। उसके बाद इस प्लांटर को रखेंगे सेमी शेड में कुछ दिन, और या फिर आप रख सकते हैं बालकनी पर जहाँ थोड़ी हल्की धूप आती हो, छन छन कर पार्शल एरिया में रख दीजिए। गार्डन सॉइल आपने देखा था सिक्सटी परसेंट थी, और फिर बीस परसेंट राइस हस्क, बीस परसेंट काऊ डंग या गोट मैन्योर, और थोड़ा सा कोयला फंगिसाइड का काम करता है, उससे मिट्टी पर किसी तरह का फंगस नहीं आता है। राख नहीं थी मेरे पास तो मैंने कोयला ही पीस कर डाल दिया है।
पिसे हुए कोयले में और राइस हस्क में पानी को होल्ड करके रखने की कैपेसिटी होती है, मॉइस्चर बना रहता है और सैंड मिट्टी को बनाती है वेल ड्रेन, वो पानी को रुकने नहीं देती है, जिससे रूट्स हमारी सेफ रहती हैं। एरेका पाम और क्रोटन दो प्लांट और हैं हमारे पास जो इसके साथ ही आए थे, तो मैं उसकी रिपोर्टिंग जल्दी ही शेयर करूंगी आपके साथ। आप देख रहे होंगे कि मैंने इसको धूप में रखा हुआ है, नहीं मिट्टी में अभी पानी काफ़ी है और मिट्टी भी बहकर आ रही है, तो अगर मैं इसको सेमी शेड में बालकनी पर ले जाऊंगी तब ये मिट्टी से गंदा हो जाएगा, इसीलिए मैंने इसको रखा हुआ है अभी यहीं पर। थोड़ा सूखने पर मैं इसको रखूँगी सेमी शेड में अपनी बालकनी पर। और फ्रेंड्स, जब आप एक लाइक करते हैं, अच्छे अच्छे से कमेंट्स करते हैं तो मेरे हौसला अफजाई होती है। अगला वीडियो शेयर करने तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज़।